So hey guys, finally Jharkhand polytechnic जो कि JCECEB बोर्ड ने बहुत ज़्यादा लेट करवाया और फाइनली आपका काउंसलिंग का डेट आ चुका है। और ये देखिए डेट आपका जो है 15/7/2024, यानी आज है 13 तारीख और दो दिन बाद आपका काउंसलिंग शुरू। अपने मोबाइल से कैसे करेंगे काउंसलिंग वो सब कुछ हम बताएंगे, क्योंकि काउंसलिंग परसों के दिन है। और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे, कैसे क्या काउंसलिंग करेंगे, कितना क्या पैसा लगेगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाते हैं। सबसे पहले आप अपने वेबसाइट में जाके, हमारी जो वेबसाइट है आपको पता है TM Exam हमारा ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे हम जो है पल पल की अपडेट्स देते रहते हैं। और यहाँ पे देखिए आप गूगल पे लिखिएगा TM Exam और TM Exam हमारा वेबसाइट खुल जाएगा। जैसे ही ये TM Exam website खुल जाएगा आप नीचे जाओगे, ये हमारा वेबसाइट यहाँ पे तैयारी होता है। देखिए जितना ANM JNM के छात्र हैं अब तैयारी में लग जाओ, अब मतलब आपका बोर्ड जाग गया है। देखो यहाँ पे दिख रहा है Jharkhand polytechnic counselling 2024, आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे पूरा डिटेल्स के साथ नीचे नोटिफिकेशन ऑफिशियली दे दिया हूँ मैं। आप नीचे जाओगे और नीचे जाके आप यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे काउंसलिंग नोटिस जो है अपलोड कर दिया, आप डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। और 15 तारीख से स्टार्ट है, इसीलिए यहाँ पे अप्लाई लिंक जो यहाँ पे मिल जाएगा आपको, 15 तारीख से डायरेक्ट लिंक मिलेगा, डायरेक्ट काउंसलिंग कर सकते हैं आप। ऑफिशियल वेबसाइट भी नीचे जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने ये डाउनलोड ही ऑलरेडी कर लिया है, मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाता हूँ। देखिए ये आपका बोर्ड जो कि आज है 13 तारीख और आज ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है JCECEB बोर्ड ने। बहुत दिन बाद JCECEB बोर्ड का जो है नोटिफिकेशन देखने मिला। और मैं अपने ANM JNM के छात्र जितने भी स्टूडेंट हैं, नर्सिंग के छात्र, सभी से मैं कह भी रहा था पहले पॉलिटेक्निक बीएड ये सब का काउंसलिंग हुआ, उसके बाद आपका फॉर्म आएगा। तो जो बताए हैं वो सत्य हो रहा है, क्योंकि हमारे चैनल सत्यता पर आधारित है और हम जो है एकदम तुरंत और मतलब एकदम 100% एक्यूरेसी के साथ जो है इंफॉर्मेशन देते हैं। तो देखिए पॉलिटेक्निक के क्या यहाँ पे खेला खेलेगा इस बार। तो देखिए दिनांक 7/2024 जो भी है इतना पॉलिटेक्निक यहाँ पे जो भी आपने एग्ज़ाम दिया था उस एग्ज़ाम के आधार पे देखिए कितना लेट हो रहा, 3 महीना लेट हो रहा गया है, है ना। तो जब आप एग्ज़ाम दें तो जो आपका स्कोर कार्ड आया है जो भी है आप डाउनलोड किए होंगे, जो भी आप नेगेटिव वगैरह लाए हैं, तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं कि आप जो है काउंसलिंग कर सकते हैं। यहाँ पे काउंसलिंग लिंक जो है आपको जारी कर देगा पंद्रह तारीख को और है ना आपका मिलेगा। देखिए यहाँ पे फर्स्ट ऑफ काउंसलिंग का डेट क्या रखा गया, आपको डायरेक्ट दिखाता हूँ, ज़्यादा आपका टाइम भी वेस्ट नहीं करूँगा। देखिए starting date of online registration and choice filling for seat allotment. पहली बार जब आप सीट, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जिस प्रकार आपने फॉर्म भरा था उसी प्रकार ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए आपको एक रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, जो कि बहुत ही आसान होता है। आप घर बैठे अपने मोबाइल में कर सकते हो। मैं आपको बता दूंगा 15 तारीख के सुबह ही आपको, मतलब जब लिंक एक्टिवेट होगा सुबह शाम तक ही एक्टिवेट हो जाता है। आप 15 को ही अप्लाई ना करो, आप 16 को करो, 17 को करो। मैं आपको फिर से बता दूं, अप्लाई आप 16-17 से करना, जल्दी अप्लाई करने से आपको सीट नहीं मिल जाएगा, क्योंकि देख लेना कि सर्वर में थोड़ा सा क्या क्या हो रहा है, है ना। इस बार नया ठेकेदार ठेका लिया है।
यहाँ देखो पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस को स्टार्ट हो रहा और बाबू देखो खत्म हो रहा इक्कीस, यानी छः दिन में ये काउंसलिंग का पूरा खेला ही खत्म कर दे रहा है। तो तुम लोग सोलह तारीख को ट्राई करना, पंद्रह तारीख को ये एक्टिव होगा, सोलह तारीख को ट्राई करना और आपके पास पाँच दिन का समय है। अगर घर पे कोई अपने मोबाइल से नहीं कर पाएगा तो आप हमें कॉल कीजिएगा, हमारा नंबर है eight five eight zero three nine three zero three six, WhatsApp कीजिएगा, मैं थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, या फिर अगर आप फॉर्म नहीं कर भर सकते हो तो हमारा साइबर कैफे यहाँ से फॉर्म भरवाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप ये पंद्रह से इक्कीस के बीच जब फॉर्म भरेंगे और कोई गलती आप करेंगे तो उसको एडिटिंग करने का भी आपको चांस देगा। कितना देगा? बाईस और तेईस तारीख को, मतलब editing in the choice field, मतलब आप जो कॉलेज को लिस्ट करेंगे, मतलब आप जब काउंसलिंग करेंगे तो आप पैसा पेमेंट करके आप जो है काउंसलिंग का कॉलेजेस चूज़ करेंगे। तो मान लीजिए आपको कॉलेजेस ऊपर नीचे रखना है, मान लो मेरे को धनबाद रखना है तो मैंने धनबाद रखा पहले, उसके बाद बोकारो रखे, उसके बाद रांची रखे, है ना। बाद में तुम्हारे मन में कभी ख्याल आ जाता है कि चलो भाई नहीं मुझे पहले रांची रखना चाहिए, तो तुम वो सीक्वेंस जो है चेंज कर सकता है कब, आ, वो कर सकता है बाईस से तेईस के बीच। अब जो है ये सारा कुछ हो जाएगा, फिर एक मेरिट लिस्ट आएगा, मतलब आप लोग जो कॉलेज दिए हैं उसके उसके आधार पर जो है छब्बीस तारीख को एक मेरिट लिस्ट जारी होगा और वो मेरिट लिस्ट जो होगा छब्बीस तारीख को आएगा, देख पाएंगे आपको कौन सा कॉलेज मिला है कौन सा नहीं। उसके बाद सत्ताईस से दो तारीख के बीच आप सीट अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर पाएंगे। सब कुछ प्रक्रिया बताएंगे, सब अभी आपको समझ में नहीं आ रहा अगर फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो, है ना। तो ये आपको डाउनलोड करके फिर जो है ये कॉलेज आपको ले जाना पड़ेगा सत्रह से दो अगस्त के बीच और कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाएगा। यानी कहीं ना कहीं दो अगस्त के बीच आपका जो है एडमिशन आपके कॉलेज में हो जा रहा है, ठीक है। तो बाबू इस प्रकार ये फर्स्ट राउंड काउंसलिंग। अब मान लीजिए फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में मान लीजिए जिसका रैंक अधिक है उसको नहीं हुआ, कोई मतलब कॉलेज चेंज करना चाहता है, यहाँ पे पसंद नहीं, जहाँ तहाँ कॉलेज मिल गया तो नहीं पसंद, तो उसके लिए फिर सेकंड राउंड थर्ड राउंड भी होगा, फिर सेकंड राउंड काउंसलिंग होगा। फिर सेकंड राउंड काउंसलिंग का भी डेट देखिए क्या रखा है, अगस्त चार अगस्त, यानी सॉरी हाँ चार अगस्त को रखा गया है और आठ अगस्त। देखिए अभी फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग तो कर लीजिए, सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में फिर बताएंगे और फिर थर्ड में फिर बताएंगे। तो पहले सेकंड राउंड और थर्ड राउंड का डेट भी देख लीजिए। अगर फर्स्ट राउंड में अगर चांस नहीं मिलते हैं तो सेकंड राउंड, अगर किसी का रैंक ज़्यादा है, अगर वो सोच रहे कि फर्स्ट राउंड में पैसा हम बर्बाद नहीं करेंगे, काउंसलिंग नहीं करेंगे, तो वो देख लीजिए सेकंड राउंड का डेट क्या है। सेम टू सेम खेला है, पहले होगा सीट मैट्रिक्स दिखाएगा आपको कितना सीट कॉलेजेस में खाली है, तब आप काउंसलिंग इच्छुक है काउंसलिंग करने के लिए तो काउंसलिंग कीजिएगा, और काउंसलिंग नहीं करने का मन तो नहीं कीजिएगा। उस प्रकार ही सेम टू सेम फिर सीट अलॉटमेंट लेटर जारी होगा, फिर आपको कॉलेज मिलेंगे, फिर आपको एडिट करने का मौका दिया जाएगा, फिर सीट पब्लिश होगा, फिर आपको कौन कौन कॉलेज मिला है वो पता चलेगा। और अगर आपको इच्छा होगा तो सेकंड राउंड में अगर एडमिशन लेते हो तो ले सकते हो, अगर नहीं लेते हो तो फिर छोड़ सकते हो। फिर अगर वो छोड़ दिए तो फिर थर्ड राउंड होगा। अब थर्ड राउंड होगा, देखो टाइम शेड्यूल थर्ड राउंड पच्चीस आठ, यानी पच्चीस आठ अगस्त का महीना ख़त्म है ना, पच्चीस आठ तक ये जो है थर्ड राउंड में अगर किसी का ज़्यादा रैंक है तो प्राइवेट कॉलेज या फिर कोई अगर गवर्नमेंट कॉलेज में सीट बच जाता है थर्ड राउंड तक तो कोई गवर्नमेंट कॉलेज में सीट बचता नहीं है, लेकिन फिर भी प्राइवेट कॉलेज में कोई अगर टी एफ डब्ल्यू वगैरह ये सब सीट के वगैरह अगर लेना चाहते हैं तो वो सीट का ले सकते हैं। मैं टी एफ डब्ल्यू का सीट के बारे में भी पूरा चर्चा करूंगा। ये है फ्री सीट होता है, ट्यूशन फी वेवियर, मतलब ट्यूशन फी पूरा माफ़ हो जाता है, बस कॉलेज का जो गवर्नमेंट चार्ज रहता है दस बीस हज़ार वो हो जाता है, ठीक है ना, उसी में हो जाता है। तो ये दे रही है थर्ड राउंड का। और देखिए क्या है यहाँ पे पैसा ले रहा है, काउंसलिंग का पैसा लेगा। आप जितना बार काउंसलिंग करोगे उतना बार पैसा लगेगा, यही है JCECEB का खेला, ठीक है। तो ये क्या है, देखो चार सौ रुपये लगेगा किसको, जो कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करता है, बी सी वन या बी सी टू या जनरल जो होगा वो चार सौ। लेकिन यहाँ पे एक बड़ी बात है, अगर कोई लड़की है ना फीमेल कैटेगरी का या एस सी एस टी या कोई भी कैटेगरी का फीमेल हो, उनको ढाई सौ रुपया लगेगा, है ना, ढाई सौ। और जब आपको आ, मतलब कॉलेज कहीं अलाउट हो गया, कहीं अगर आपको कॉलेज मिल गया तो आप जाएंगे एडमिशन लेने, तो वहाँ पे आपको सीट अलॉटमेंट लेटर, मतलब अपना जो सेल्फ सीट अलॉटमेंट लेटर, मतलब आपका नाम, आपको कौन कॉलेज मिला है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। एक हज़ार आपको डिमांड ड्राफ्ट के रूप में देना पड़ेगा, ऑफिशियल मतलब वेबसाइट में ही एक हज़ार पेमेंट करना पड़ेगा। और पेमेंट करके वो डाउनलोड करके आपको जाके वहाँ पे कॉलेज में दिखाना कि देखिए हम आए हैं, मेरा एडमिशन ले लीजिए, वो लोग आपका एडमिशन ले लेगा। इस प्रकार पूरा काउंसलिंग का खेला खत्म होगा। और पूरा काउंसलिंग में अगर कहीं भी फंसते हो तो शंभू कुमार धीवर आपके या TM Exam का पूरा टीम आपके साथ है, आपका हेल्प करने के लिए रेडी है, ठीक है। तो चैनल पे नहीं होंगे तो जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, है ना। और इस नोटिस को डाउनलोड करके खुद भी पढ़ सकते हो, अपने ग्रुप को शेयर करो, ये वीडियो शेयर कर दो। यहाँ पे जो भी है देखो सब कुछ दिया गया है, बाकी डिटेल बाद में पढ़ेंगे जब काउंसलिंग होगा तब। पहले आप नोटिस देखो और आराम से जो है तैयारी में लग जाओ। फिलहाल अभी के लिए मतलब आपका कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा, आपको बस लगेगा एक, कुछ नहीं लगेगा डॉक्यूमेंट्स, इसमें काउंसलिंग में कुछ नहीं लगता डॉक्यूमेंट्स, है ना। खाली आपका स्कोर कार्ड वगैरह वो सब <clears throat> देख, देखेगा बस। और दिव्यांग जो कैटेगरी होगा उसको कुछ नहीं लगेगा, ठीक है ना, ठीक है।
गूगल पे फॉर बिजनेस में चार सौ निन्यानवे रुपये मिले।
तो चलो देख लेना अपना वीडियो सब, और चैनल पे हो तो नहीं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट में, थैंक यू।